असलाम रेकॉम कैसे हैं आप मैं हुजाइना जिशान और मैं वेलकम करती हूँ आपको अपने चैनल कुकिंग विंजाइना में आज हम बनाने जा रहे हैं आलू मेथी की सबजी तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्रह कीजिएगा और मुझे कमर्स करके बताइएगा कि आपको यह कैसी लगी अगर यह रेसिपी आपको पसानता है तो मेरी वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटि घ्रल सान केमेह रीक बनाने सान वाइकेल मटर एग कप क्यम्गें आयिल एक कौahaha पिसा जुख धनिया त्या का नकारवीन आटाउनानं की सान्समिष तिममाटर कटा हुआग का प्यास कटियाएग का आईर लाइन मीश का पाडर फासमिष नमक स्कार चाहा ल्दी हमिख द्य करेंगे हांडी में कुकिंग ऐल शामिल करेंगे प्यास डालेंगे प्यास ब्राउन हो गए है अब इसमें शामिल करेंगे अद्रक और सब्समिर्च का पेस्ट अब इसमें शामिल करेंगे टमाटर एक से दो मिंट के लिए पकाएंगे अब इसमें थोड़ा सा पानी शामिल करेंगे अब इसमें शामिल करेंगे हल्दी सुखा धनिया कुटा हुआ नमक असपेजाइका लाल मिर्च का पाउडर नमक असपेजाइका लाल मिर्च का पाउडर के अच्छी तरफ एक प्राइब अच्छी तरह आप इसमें शामिल करेंगे मेथी अच्छी तरह प्सक्राइब हुआ है नहीं नहीं घुआ के लाटे हैक एगा हुआ है जड़ी जड़से शुचित को अपड़ी है झाल साथ ही मटर शामिंट कर देंगे कवर कर देंगे 5-7 मिंट के लिए पान से साथ मिंट हो गए पकते हुए आप इसमें आलू शामिल करेंगे थोड़ा सा पानी डालेंगे अब मजीद इसको कवर कर देंगे जब तक मेथी और अलू अच्छी तरह अंगल देंगे यह जगिए झालेंगे यह जगिए झालेंगे यह यह जगिए तरह झालेंगे आलू और मटर अच्छी तर अंगल ने हैं आलू मेथी का सालन त्यार है आप इसे डिश आउट करेंगे करेंगे बाल निए अच्छी आप तर अंगल ने आउट आप तर अंगल तर अच्छी तयार है इस रेसिपी को जरूर ट्रै कीजिएगा और मुझे कमेंस करके बिताइएगा कि आपको यह कैसी लगी तो नेक्स रेसिपी तक अपना बहुत सा ख्यार रखिएगा अलाहाफिज झाल को तक आपको यह काईब के रखिवगा हैं